श्री गनेशाय नमहा, नमशकार दोस्तों, ये राशीफल चंद्र राशी पर आधारित है, चंद्रमा मन का कारक है, हमारे मन पर जो भी उठार चड़ाव आते है, वो चंद्रमा की स्तिती लेकर आती है, और इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज की जीवन को बह जो श्री में 12 भाव में रहेंगे, जी हाँ, 12 भाव में चंद्रमा का होना अच्छा नहीं होता है, इस दिन आपको कुछ सावधानिया बरतनी जरूरी होगी और साथ ही कुछ उपाय करने भी जरूरे होगे, ताकि आपका दिन अच्छा जाए, इस दिन आप मांसिक रूप स बलत निर्ने लेने से भविश्य में आपको पच्छताना भी पड़ सकता है। आज फिजूल के खर्चे काफी हो सकते हैं तो खर्चे पर लगाम लगाए। लापरवाही बरतने से आज बिजनेस में किसी प्रकार का नुकसान भी हो सकता है। जी हाँ पर अगर आप साउदा निबरतते हैं और शान्ती से काम लेते हैं तो नुकसान नहीं होगा। आज आपको बिजनेस मंदी यातराय करनी पड़ सकती है लेकिन यातराय करने के लिए समये ठीक नहीं है। यात्राओं से लाप मिलने की संभावना काफी कम रहेगी, यात्राए टाल दे तो ज्यादा अच्छा रहेगा, यात्रा के दोरान स्वास्त भी परिशान कर सकता है, तो संभल कर रहना ज़रूरी होगा, नोकरी पेशा लोगों के लिए मानसी परिशानिया रह सकती है, आपिस में माहोल आपके खिलाप रहनी की संभावना रहेगी, आज शान्ती बनाये रखे, कारेक शेतर में किसी से जगड़ा पसाद हो सकता है, अगर कोई आप से तू-तू मैमे करता भी है, तो भी उस पर ध्या ना दे, क्योंकि आज किसी भी तरह के विवाद में पढ़ना आपके लिए अच्छा नहीं रहेगा, आज आप अगर अपने काम से काम रखते है, खुद को काम में बिजी रखते है, तो ज्यादा अच्छा रहेगा, घर परिवार में भी परिशानिया रह सकती है, परिवार म किसी सदस्य क्या स्वास्त बिगडने की संभावना रहेगी, इस वज़े से खर्चा भी काफी हो सकता है, इस दिन चोट लगने की भी संभावना है, तो आपको संभल कर रहना होगा, आपके बहान की स्पेड भी धीमी रखनी होगी, किसी भी काम में जल्दबाजी इस दे न और व्यर्थ के वाद विवाद करने से बचे, परिवार के लोगों के साथ प्यार से पेश आए, अगर लव लाइफ के बात करे तो लव लाइफ में भी किसी वज़े से तनाव उत्पन होने की संभाव न रहेगी, आज हर काम समझदारी से करे, किसी प्रकार का विवाद उत जरूर लगाए, अपनी किताबों को साप सुत्रा रखे, उन पर धूल मट्टी ना बैटने दे, हलका भोजन करे और पढ़ाई के दोरान ब्रेक्स जरूर ले, दोस्तो अगर आप विदेश में जौब करते हैं, बिजनेस करते हैं, तो आपके लिए दिन बहुत बढ़िया बढ़ सकती है, तो विदेश से जुड़े मुद्धों पर आपको लाभी लाभ मिल रहा है, लेकिन बाकी सारे ख्षेत्रों में नुकसान होने की संभाव नहीं रहेगी, अगर स्वास्ते की बात करें, तो इस समय में स्वास्ते भी परिशान कर सकता है, आखों से जुड़ी और माथे पर चंदनिया केसर का तिलक जरू लगाए, तो कापी हट तक परिशानिया खत्म हो जाएगी, इस दिन आपके लिए पीले रंग का इस्तिमाल करना अच्छा रहेगा, और तीन अंक इस दिन आपके लिए लखी सावित हो सकता है, दोस्तो ये राशी फल चंदर रा जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा, दोस्तो सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है, तो वीडियो आगे जरूर देखे, नमस्कार दोस्तो, व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है, अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है, तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है, परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति के जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित हो और इस स्थिति में व्यक्ति को बिल्कुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है। जीवन में नकारत्मक्ता फैलती है जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है। उनकी जगे पर रखे, उनके लिए एक स्थान बनाएं, उस स्थान पर रखे, अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है। वहाँ पर उने रखे, साप सुत्रा रखे, जूते चप्पलों को उनकी जगे पर कुछ इस तरह से रखे, को वो देखने में भी अच्छी लगे, अगर वो चीजे देखने में अच्छी लग रही है, तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल जमा दिखता है, जी हाँ, जो चीजे हमें लगता है, आगे जाके हमारे काम में आ सकती हैं, वो हम घर के उपर रख देते हैं, लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती, हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है, इस वज़े से घर के ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है साथ ही दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मौजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाडू, गमला, इत्यादी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बाहर निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मोजूद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्ष्मी जी का प्रवेश घर में नहीं हो होता है इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में चिड़शेडा हट होती है और चोटी-चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीजे कूडा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिलकुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोटे बदलाव करके हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते हैं तरक्की ला सकते हैं धन ला सकते हैं मा लक्ष्मी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता ह तो इन चीजों को जरूर आजमाएं इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें धन्यवाद